हेलो फ्रेंड्स, आपका मेरे चैनल में स्वागत है। मैं आज आपको कच्चे kele ke chilke ki chutney बनाना सिखाऊंगी। तो चलिए शुरू करते हैं। इसके लिए हम दो तीन केले के छिलकों को हम उतार लिए हैं और फिर इसको धोकर रख लिए हैं। अब इसको एक गिलास पानी डाल के एक बर्तन में हम गैस पर चढ़ाएंगे और इसको ढक्कन से ढक देंगे और इसको अच्छी तरह से पकाएंगे और गैस की आंच को हम धीमी कर देंगे। इस चटनी के लिए हमको चाहिए दो चम्मच खरा धनिया, दो हरा मिर्च, दो लाल मिर्च, नींबू, लहसुन चाहिए पाँच छः कली, तेल चाहिए और नमक चाहिए। इधर हम चेक करते हैं हमारा केले के छिलका पका है कि नहीं। हम इसको चेक करके देख लेते हैं। केला का छिलका हमारा पक चुका है। अब हम गैस को बंद कर देंगे और इसको एक बर्तन में निकाल के रख देंगे। इधर हम गैस पर कढ़ाई चढ़ाएंगे और लहसुन डालकर इसको हम भूनेंगे और दो हरा मिर्च, दो लाल मिर्च था वो भी डाल देंगे। इन तीनों चीज़ों को साथ में भूनेंगे। जब ये तीनों चीज़ हमारा भून जाएगा तब दो चम्मच धनिया जो था खड़ा वाला खड़ा धनिया डाल के हम उसको भूनेंगे जब तक कि वो चटकने न लगे। ये तीनों चीज़ अब हमारा भून चुका है। अब इसमें हम दो चम्मच खड़ा धनिया डाल देंगे और इसको चटक की आवाज़ आने तक हम इसको भूनेंगे। धनिया हमारा भून चुका है। अब हम गैस को बंद कर देंगे। गैस को बंद करने के बाद इन सभी चीज़ों को हम मिक्सी के जार में निकाल लेंगे और ठंडा होने के बाद हम इसमें स्वादानुसार नमक डाल देंगे। स्वादानुसार नमक डालने के बाद उसमें हम पानी डाल देंगे थोड़ा और एक बार उसको हम चला लेंगे। देखिए हम इसको एक बार चला चुके हैं। फिर इसमें केला का छिलका जो था उसको हम डाल देंगे और उसको अच्छी तरह से बारीक पीस लेंगे। चटनी हमारा बारीक पीस चुका है। देखिए इस तरह का पीसना चाहिए। चटनी हमारा बन के रेडी हो चुका है। अब इसमें हम नींबू निचोड़ देंगे और आधा छोटा चम्मच सरसों तेल डाल देंगे। चटनी हमारा बन के रेडी हो चुका है। देखिए सरसों तेल डाल चुके हैं हम। चटनी हमारा बन के रेडी हो चुका है। ये खाने के लिए तैयार है। हमारे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.